हे गाइस व्हाट्स अप हमारा आज का टॉपिक है British imperialistic policy यानी कि ब्रिटिश साम्राज्यवादी नीति। मतलब कि किस तरह से ब्रिटिश ने इंडियन स्टेट्स को, इंडियन किंग्स को के साथ में ट्रीटी करके उनके जो किंगडम्स थे, उनके राज्य थे, उनके स्टेट्स थे, उनको किस तरह से ऑक्यूपाई करना स्टार्ट किया। तो इसको, इसमें हम सबसे पहले पढ़ने वाले हैं सहायक संधि या Subsidiary alliance का सिस्टम। ये क्या था, इसको हम पढ़ेंगे और ये किस किस तरह से जो है इंडिया में यूज़ किया गया यूरोपियन कंपनियों के द्वारा। सबसे पहले इसका प्रयोग किया था डुप्ले ने। डुप्ले कौन था? फ्रांसीसी गवर्नर। ठीक, उसके बाद में क्या था कि ये क्या करते थे, सैनिक सहायता देते थे भारतीय राजाओं को और उसके बदले में उनसे लेते थे टैक्स मनी। ठीक है, कहते थे कि हम तुम्हारी हेल्प करेंगे और तुम हमें क्या दो, तुम हमें उसके बदले में उसका टैक्स दो कि हमने तुम्हारी जो है वो सैनिक सहायता करी है, हमने तुम्हारी जो है मदद करी है किसी भी युद्ध में या किसी भी दूसरे राजा के अगेंस्ट लड़ाई में। अंग्रेजों के शासन में क्या था, क्लाइव और उसके बाद में भी गवर्नर्स ने इसको यूज़ किया था, लेकिन इस सहायक संधि को, इस Subsidiary alliance को व्यवहारिक रूप से Lord Wellesley ने इस्तेमाल किया था। तो जब भी एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि सहायक संधि प्रथा को सबसे व्यवहारिक रूप से किसने इस्तेमाल किया, तो हम आंसर क्या देंगे, वेलेजली। और सबसे पहले किसने यूज़ किया था इंडिया में, तो हम क्या आंसर देंगे, डुप्ले ने। क्लियर। उसके बाद में देख लो कि वेलेजली की जो सहायक संधि प्रणाली थी, इसका उद्देश्य क्या था। इसका उद्देश्य था ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को भारत में सर्वोच्च शक्ति के रूप में प्रतिष्ठित करना। भाई हर कोई चाहता है ना कि हमारी कंपनी जो है वो सबसे ज़्यादा प्रभावशाली हो। इसमें सबसे बड़ी बाधा क्या थी, क्या ऑब्स्टिकल थे, क्या हर्डल्स थे? पहला तो यही था कि फ्रांसीसियों का बढ़ता हुआ प्रभाव। क्यों? क्योंकि फ्रांस में जो क्रांति हुई थी उसके बाद नेपोलियन भारत को ऑक्यूपाई करने के प्रयास में था, है ना। और कुछ, कुछ भारतीय राजा थे जैसे कि टीपू सुल्तान, जो कि आज़ाद सोच वाले थे और वो ब्रिटिश प्रभाव में नहीं आना चाहते थे। तो वो क्या कर रहे थे, वो फ्रांसीसियों के साथ में ट्रीटी कर रहे थे, वो फ्रांसीसियों के साथ में गठबंधन कर रहे थे। तो इससे भी जो है वो बहुत ज़्यादा, ये जो वेलेजली था ये परेशान था और ये चाहता था कि एनी how जो है वो ब्रिटिश जो थे वो इंडिया में सबसे हाईएस्ट पावर बन जाए। अब क्या होता है, वेलेजली ने बनाई सहायक संधि की योजना। इसकी विशेषताएं क्या थी? एक ऐसी राजनीतिक प्रणाली की स्थापना जो भारतीय शक्तियों से फ्रांसीसियों को दूर करे, फ्रांसीसियों को भगाना था इसका पहला उद्देश्य, ठीक है। और क्या चाहते थे, ये चाहते थे कि भारत बन जाए एक बाजार जो ब्रिटिश निर्मित वस्तुएं हैं, मतलब उल्टा करना चाहता था ये। अब तक क्या हो रहा था, इंडिया में जो भी मैन्युफैक्चरिंग होती थी उसको खरीदने के लिए यूरोपियन कंपनियां आती थीं। ये भाई साहब उल्टी गंगा बहाना चाहते थे। ये चाहते थे कि ब्रिटिश, क्योंकि ब्रिटेन में क्या हो गया था, औद्योगिक क्रांति, वहाँ पे बहुत बम्पर जो है प्रोडक्शन हो रहा था। तो ये भाई साहब चाहते थे कि ब्रिटिश निर्मित वस्तुओं के लिए भारतीय ग्राहक मिलें, यानी कि भारत बन जाए उनके लिए एक बाजार और उनको हो जाए मुनाफा।
वेलेजली की ये साम्राज्यवादी योजना थी, इसको क्या कहा गया? सहायक संधि। क्या करते थे भाई? भारत में एक ब्रिटिश रेजिडेंट रखेंगे जो भी राज्य भारत के साथ संधि करेगा। मतलब क्या है कि संधि कर ली किसी भी इंडियन जो है किंग के साथ में, और फिर उसको उसके उसके यहाँ बिठा दिया एक ब्रिटिश रेजिडेंट, यानी अपना एक दूत। ठीक है, ये दूत क्या करेगा? अब जो किंग है वो तो है नाम मात्र के, ये दूत क्या करेगा? नज़र रखेगा और सेना की एक टुकड़ी रखी जाएगी और भारतीय रियासतों को पूरा जो है अपने कंट्रोल में कर लिया जाएगा। कहने के लिए ये था कि ब्रिटिश रेजिडेंट रहेगा, राजा आप ही हो, लेकिन ये ही बन गया था असली किंग। ठीक है, भारतीय रियासतों के आंतरिक शासन में हस्तक्षेप नहीं। ये सहायक संधि की विशेषता है कि हम तुम्हारे इंटरनल मैटर्स में हम कुछ भी जो है वो हस्तक्षेप नहीं करेंगे। लेकिन होता क्या था, कुछ इंटरनल मैटर नहीं बचा था, सब कुछ यही डिसाइड करने लगे थे। कंपनी के शत्रु को शरण नहीं, जिस भी इंडियन स्टेट के साथ में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी जो है वो ट्रीटी कर रही है, वो कंपनी का शत्रु कौन है? यूरोपियन दूसरी कंपनी है यानी फ्रांसीसीज। तो फ्रांसीसियों को ना तो नौकरी देंगे और ना ही शेल्टर देंगे। ठीक है, रियासतों के रक्षार्थ कंपनी अंग्रेजी सेना रखेगी, जिसका खर्च उस रियासत को ही उठाना पड़ेगा। इतने चालू थे ये लोग, मतलब ये रियासतों की रक्षा के लिए जो है टैक्स भी ले रहे हैं। भाई हम कह रहे हैं हम तुमको सेना प्रोवाइड कराएंगे, तुम हमको टैक्स दो, पैसे दो। और वो पैसा भी कौन, मतलब जो सेना ये रखेंगे ना उसका पैसा भी कौन उठाएगा, उसका खर्चा भी कौन उठाएगा? भारतीय रियासत। इस तरह से मूर्ख बनाते हैं ये और बनते हैं इंडियन किंग्स। और विदेश नीति जो है वो कंपनी संभालेगी, यानी कि जो बाहरी, तुम कुछ भी बाहर का फैसला नहीं ले सकते, तुम किसी दूसरे राज्य के साथ ट्रीटी नहीं कर सकते, तुम कोई भी विदेश नीति डिसाइड नहीं कर सकते हो, ये करेगी ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी। और आप क्या करो, आप चुपचाप से बैठो और देखते जाओ। तो ये था, ये जो है सहायक संधि थी। इसके बाद में क्या होता है, इसके बाद में देखिए सहायक संधि का जो है देशी रियासतों पे क्या प्रभाव पड़ता है। ब्रिटिश सैन्य सुरक्षा, रजवाड़े क्या हो गए, विलासी हो गए। भाई रजवाड़ों को बोल दिया तुम कुछ मत करो, तुम तो बैठ के तमाशा देखो, ठीक है, आराम करो, तुम्हारी रक्षा हम करेंगे और तुम तो बस खर्चा उठाए जाओ। तो अब ये क्या हो गए, विलासी हो गए, इनके पास काम तो कुछ बचा नहीं था, इनको सिर्फ एक सैलरी टाइप में मिलती थी और इनका स्वाभिमान और उत्तरदायित्व दोनों ही खत्म हो चुके थे। स्वाभिमान क्यों खत्म हो गया? जो है ब्रिटिश इनको पूरी तरह से अपने प्रभाव में ले चुके थे, इनका खुद का तो कुछ स्वाभिमान बचा ही नहीं था, जो वो कहते थे वो इनको करना पड़ता था। उत्तरदायित्व इनका कुछ बचा नहीं, क्योंकि ये कहते थे कि जब सारा कुछ, सारा फ़ायदा तो मिल रहा है ब्रिटिश कंपनी को, तो हमारा क्या उत्तरदायित्व है, उनका ही उत्तरदायित्व है, ठीक है। और ये हो गए थे तानाशाह, ये अपने भोग विलास ऐश इसमें इतना डूब चुके थे कि पूरी तरह से डिक्टेटर बन गए थे। जनता की इनको अब कोई भी फिक्र नहीं रही थी। जनता क्या करेगी, बेचारी दुखी होकर विद्रोह करेगी, और विद्रोह हुए थे और इन विद्रोहों को कुचल देती थी कंपनी। तो जनता भी कुछ नहीं कर पाती थी, जनता और गरीब हुए जा रही थी। एक इतना रिच कंट्री जिसको गोल्डन बर्ड कहा जाता था, वहाँ की जनता अब हो जा रही थी बहुत ज़्यादा गरीब।
रियासतों के शासक अब रह गए थे नाम मात्र के, और सर्वोच्च शक्ति जो है उनकी उनकी जो सार्वभौम शक्ति जो थी, सोवरेन पावर, वो सब खत्म हो चुकी थी। अब हर चीज़ पे ब्रिटिश का प्रभुत्व स्थापित होते जा रहा था because of this subsidiary alliance, इस सहायक संधि की वजह से। अंग्रेज रेजिडेंट जो रहता था रियासतों में, वो रियासतों के आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप का अधिकार नहीं था उसको, फिर भी वो खूब करता था, ठीक है, निरंतर उल्लंघन करता था संधि की इस शर्त का कि आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप नहीं करेंगे, लेकिन फिर भी वो खूब करता था। तो अब क्या हो गया, उनको जो रियासतों के राजा थे उनको उनकी बात माननी पड़ती थी, तो उनकी शासन में रुचि धीरे धीरे कम होती गई और भारतीय राज्यों का पतन शुरू हो गया। उनमें राष्ट्रीयता की भावना, साहस, सैन्य संगठन सब कुछ समाप्त हो चुका था। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि वेलेजली एक कौन था, साम्राज्यवादी गवर्नर जनरल था। वो जानता था कि कॉर्नवालिस और जन जॉन शोर जो थे उनकी अहस्तक्षेप की नीति, इन्होंने क्या है देशी राज्यों के इंटरनल मैटर्स में अहस्तक्षेप की नीति अपनाई थी। लेकिन इससे कंपनी के वेलेजली का उद्देश्य क्या था, कंपनी को सर्वोच्च शक्ति बनाना। तो इस अहस्तक्षेप की नीति से तो सर्वोच्च शक्ति नहीं बनाया जा सकता था ना। तो वेलेजली ने Subsidiary alliance की नीति अपनाई और केवल सात वर्षों में उसने भारत की, भारत में कंपनी को आंतरिक और बाह्य रूप से सशक्त बना दिया, बहुत ज़्यादा मतलब एस्टेब्लिश कर दिया पूरी तरह से। और जो राजा थे उनका अस्तित्व ही बिल्कुल क्या हो गया, जस्ट लाइक अ सर्वेंट हो चुका था, एक सर्वेंट की तरह से राजाओं का अस्तित्व हो चुका था। अब ये देख लेते हैं कि किस किस राज्य के साथ में कौन कौन सी सहायक संधियाँ की गई थी। तो स्टार्टिंग होती है 1798 में और 1800 में हैदराबाद के साथ। इस क्रम को ऐसे ही याद कर लेना है, ये सिर्फ फैक्ट्स है तो इसमें कुछ ज़्यादा समझाने के लिए नहीं है। 1799 में मैसूर के साथ में, अक्टूबर 79 1799 में तंजौर के साथ में, 1801 ईस्वी में अवध के साथ, 1802 में पेशवा के साथ, 1803 में बरार के भोसले के साथ और 1803 में सिंधिया के साथ में ये संधियाँ की गई थी। और इसके अलावा कुछ और स्टेट्स थे जिनके साथ में भी संधियाँ की गई थी। और ये याद याद रखने हैं आपको किस राज्य के साथ में कब संधियाँ की। भरतपुर और भरतपुर के साथ में 1803 और फिर दोबारा से 1805 में, करौली के साथ में 1817, टोंक 1817, कोटा 1817, जोधपुर 1818, उदयपुर 1818, बूंदी 1818, बीकानेर 1818। ये राज, ये राजस्थान आरएएस के लिए इंपॉर्टेंट है ये, क्योंकि ये सारे राजस्थान की स्टेट्स हैं, तो इस डाटा को आपको एज इट इज़ याद कर, कर लेना है। और ये जो है सारे फैक्ट्स अब क्लियर हो चुके हैं। सो फ्रेंड्स, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इस सिलेबस का पॉइंट बाय पॉइंट जैसे जैसे आगे लेक्चर्स आते रहेंगे उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। अगला जो वीडियो होगा वो व्यपगत के सिद्धांत पे होगा, doctrine of lapse of Lord Dalhousie. So notification icon को दबा दीजिए ताकि वीडियो अपलोड होते ही आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। Thanks for watching, have a nice day.